बहन झो और मैंने परमेश्वर के अंत के दिनों के कार्य को साथ साथ स्वीकार किया था। परमेश्वर के वचनों की उसकी समझ शुद्ध है और उसने तेजी से तरक्की की है। शुरू शुरू में मैं उसकी तारीफ करती थी, लेकिन फिर मैंने देखा कि ग्रुप में भाई बहन कैसे उसकी योग्यता की तारीफ करते हैं और उससे बात करना पसंद करते हैं। मैं उससे ईर्ष्या करने लगी हूँ। मैं भी बहन झोऊ से कम नहीं हूँ, तो हर कोई मेरी बजाय उसकी तारीफ क्यों करता है? क्या मैंने भी तरक्की नहीं की है? मैं उससे होड़ करने लगी हूँ और उससे बेहतर होना चाहती हूँ। जब वो सभा में अच्छी संगति करती है तो मैं विचलित हो जाती हूँ। मैं जानती हूँ कि ऐसा सोचना ठीक नहीं है और मैं बहुत बेचैन हो जाती हूँ। समझ में नहीं आता कि क्या करूँ। हम्म। क्या तुम में से किसी का ऐसा कोई अनुभव है? तुम इससे कैसे उबरी?
ईर्ष्या का मुझे भी अनुभव है। आ, कॉलेज में मैं और मेरी खास सहेली एक ही कलीसिया में जाते थे। कलीसिया हम दोनों को विकसित करना चाहती थी और हमारी ट्रेनिंग भी साथ साथ हुई। उसमें संगीत के साजों और नृत्य की कुदरती प्रतिभा थी और वह बोलती भी बहुत अच्छा थी। सब उसकी तारीफ करते थे और उसका साथ पसंद करते थे। ये देखकर मैं सोचती, भाई बहन उसका इतना मान करते हैं, वे मेरे बारे में क्या सोचते हैं? क्या उन्हें लगता है मैं उसके बराबर नहीं हूं? इन विचारों के कारण मैं उससे ईर्ष्या करने लगी। मुझे लगता वह हर काम पर छाई रहती है और मैं उससे कमतर दिखती हूँ। इसके बाद जब भी मैं उसे देखती, मैं बुरी तरह खींच उठती। हम दोनों सहपाठी, पक्के दोस्त और सहकर्मी रह चुके थे, पर उसके लिए मेरी ईर्ष्या के कारण हमारा रिश्ता सामान्य ना रहा और दूरियां पैदा हो गईं। एक ही छत के नीचे रहते हुए भी हम शायद ही कभी बात करते। उसे कमरे में घुसते देखते ही मेरा मूड खराब हो जाता। मैं कितनी भी खुश क्यों ना हूं, उसे देखते ही मेरी मुस्कान गायब हो जाती। उसके प्रति मेरी ईर्ष्या धीरे धीरे नफरत में बदलने लगी। बाद में पादरी ने हम दोनों को कलीसिया के कमरों और कुछ सामान का इंचार्ज बना दिया। मौके का फायदा उठाकर मैं उससे काम करवाती। अगर वो उसे पूरा ना कर पाती तो मैं उसे खूब लताड़ती और कमतर महसूस करवाती। मैं उसे धिक्कारती हुई कहती, अगर तुम नहीं कर सकती हो तो मैं कर दूंगी। तुम्हारे साथ काम करना मेरी बदनसीबी है। तुम्हारी जगह कोई और होता तो अच्छा होता। कभी कभी मैं भाई बहनों के सामने भी उसे बुरा भला कह देती कि वह सुस्त या ढीली है, ताकि वे देख सकें कि उसमें भी कमियां हैं और मैं उससे बेहतर हूं। मेरे बार बार सुस्त बोलने के कारण पादरी ने उस पर भरोसा करना छोड़ दिया और सिर्फ मुझे कलीसिया के कमरों की इंचार्ज बना दिया।
हम जो पाँच वर्ष साथ रहे, मैं हमेशा उससे एक गुप्त होड़ करती रही और पल भर भी चैन से नहीं जी पाई। ईर्ष्या में जीना बड़ा दुखदाई होता है।
सचमुच।
मैंने कई बार पाप स्वीकार कर प्रभु से सहनशीलता और धीरज की विनती की, लेकिन ईर्ष्या मेरे लिए एक नासूर बन चुकी थी, जो कि लाइलाज थी।
सही बात है।
हाँ, ऐसी हालत में जीना बहुत मुश्किल है। मैं भी परमेश्वर से प्रार्थना करके ईर्ष्या ना करने का संकल्प लेती हूँ, पर अगली बार फिर कुछ होते ही ये वापस आ जाती है।
ओह,
फिर मेरे लिए इस ईर्ष्या से उबरना दूभर हो जाता है।
सच में।
सही बात है। 2018 में मैंने सर्वशक्तिमान परमेश्वर के अंत के दिनों के कार्य को स्वीकार किया। कुछ महीने बाद मैं सिंचन का काम करने लगी। भाई बहन मेरी संगति पसंद करते और मेरा बहुत मान करते, पर कुछ समय बाद मेरे द्वारा सिंचित नई बहन लियो को कलीसिया अगुआ बना दिया गया। ओहदे में ये बदलाव मेरे अहम पर एक गहरी चोट थी। मैं उससे पहले से परमेश्वर की विश्वासी थी, पर अब वह मेरी अगुआ थी। सब लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे? परमेश्वर के घर में रुतबे का कोई फर्क नहीं होता, पर मैं उसके लिए अपनी ईर्ष्या को रोक नहीं पाई और असंतुष्ट रहने लगी। कर्तव्य के लिए मैं भी हर कष्ट उठा सकती थी और मैं उससे कमतर नहीं थी, तो फिर सबने मेरी जगह उसे क्यों चुना था? मुझे लगता कि उसने मुझसे मेरा रुतबा और मेरी शान छीन ली है। मैं दुखी थी और इस सच्चाई को पचा नहीं पा रही थी। किसी सभा में उसका नाम या उसकी आवाज सुनकर मैं इतनी खींच उठती कि उससे बात तक करना मुझे गवारा ना होता। मुझे तो उसके साथ काम करना भी पसंद नहीं था। मैं हमेशा उससे अपनी तुलना करती रहती और उसकी गलतियां ढूंढती। गलतियां मिलने पर मैं उसका मजाक उड़ाना चाहती थी। जब मैं किसी सभा की अगुवाई करती तो मैं सबसे पहले उसे संगति करने देती ताकि उससे बेहतर दिखूं। अगर उसमें कोई कमी होती तो मैं मन ही मन उस पर हंसती। अगर संगति अच्छी होती और उसके तर्क मुझे समझ में आते तो मैं सोचती कि मैं इससे बेहतर संगति कैसे कर सकती हूँ, ताकि दूसरों को लगे कि मैं उससे कम नहीं हूँ। अपने इस संघर्ष में मैं दिनों दिन अंधकार में घिरती और भ्रमित होती जा रही थी। मुझे वचनों में प्रकाश ना मिलता और मेरे पास संगति के लिए भी कुछ ना होता, यहाँ तक कि मैं सभा की अगुवाई भी ना कर पाती। मुझे कोई रास्ता नहीं सूझ रहा था और मैं सोचने लगी, क्या मुझे दूसरों से बात करनी चाहिए? पर मुझे डर लगता था कि ऐसा करके मैं दूसरों का मान खो बैठूंगी। मैं इसी उलझन में रहती, पर कुछ कहने से डरती रही। मैं ईर्ष्या और नफरत की आग में सुलगती रहती, मानो मुझे कोई गंभीर बीमारी हो गई हो। मैं न दिन में खा पाती और ना ही रात को सो पाती। हर दिन बहुत खराब और बोझिल होता था।
बाद में मैंने परमेश्वर से सिसकते हुए प्रार्थना की, हे परमेश्वर, मेरे मन में इतना अंधकार और पीड़ा है, मुझे ये ईर्ष्या डसती जा रही है। हे परमेश्वर, मुझे बचा लो। इस प्रार्थना के कुछ ही दिन बाद मुझे परमेश्वर के वचनों का ये अंश दिखा। एक ईमानदार व्यक्ति होने के नाते तुम्हें अपना दिल खोलना चाहिए ताकि हर कोई उसके अंदर देख सके, तुम्हारे विचारों को समझ सके और तुम्हारा असली चेहरा देख सके। अच्छा दिखने के लिए तुम खुद को आकर्षक बनाने का या भेष धारण करने का प्रयास ना करो। लोग तभी तुमको ईमानदार व्यक्ति मानेंगे। ये ईमानदार होने का सबसे मूल अभ्यास और ईमानदार व्यक्ति होने की शर्त है। तू हमेशा पवित्रता, सदाचार, महानता का दिखावा करता है और उच्च नैतिक गुणों के होने का नाटक करता है। तू लोगों को अपनी भ्रष्टता और विफलताओं को नहीं देखने देता है। तू लोगों के सामने एक झूठी छवि पेश करता है ताकि वे माने कि तू सच्चा, महान, आत्मत्यागी, निष्पक्ष और निस्वार्थी है। ये धोखा है। भेष धारण मत कर और खुद को आकर्षक ढंग से प्रस्तुत मत कर। इसके बजाय खुद को स्पष्ट कर और अपने हृदय को पूरी तरह उजागर कर दे। यदि तू दूसरों के देखने के लिए अपने हृदय को उजागर कर सकता है और अपने विचारों और योजनाओं को, चाहे वह सकारात्मक हो या नकारात्मक, स्पष्ट कर सकता है, तो क्या तू ईमानदार नहीं बन रहा है? यदि तू दूसरों के लिए अपना दिल खोल सकता है तो परमेश्वर भी तुझे देखकर कहेगा, तूने दूसरों के देखने के लिए स्वयं को खोल दिया है और इसलिए तू निश्चित रूप से ईमानदार है। यदि तू केवल परमेश्वर के सामने अपना दिल खोलता है और दूसरों के सामने हमेशा महान और गुणी या न्यायी और निस्वार्थ होने का दिखावा करता है, तो परमेश्वर क्या सोचेगा और क्या कहेगा? वह कहेगा, तू वास्तव में धोखेबाज है, तू विशुद्ध रूप से पाखंडी और क्षुद्र है और तू ईमानदार व्यक्ति नहीं है। परमेश्वर ऐसे तेरी निंदा करेगा। यदि तू ईमानदार व्यक्ति होना चाहता है तो तू परमेश्वर या दूसरों के सामने जो कुछ भी करता है उसकी परवाह किए बिना तुझे अपने आप को उजागर करने में सक्षम होना चाहिए। क्या यह हासिल करना आसान है? इसके लिए समय चाहिए। इसमें आंतरिक संघर्ष की आवश्यकता होती है और हमें लगातार अभ्यास करना पड़ता है। धीरे-धीरे हमारा हृदय खुल जाता है और हम खुद को उजागर कर पाते हैं।
आमीन।
आमीन। परमेश्वर के वचन पढ़कर मेरी समझ में आया कि परमेश्वर को ईमानदार लोग पसंद हैं और वो हमसे दिल खोलकर बात करने की उम्मीद करता है। अपने अंदर की अच्छाइयाँ, भ्रष्टता और कमियां सब खोल कर रख देनी चाहिए। सिर्फ परमेश्वर के आगे ही नहीं, हमें दूसरों के आगे भी खुलकर बोलना चाहिए।
पर मैं हमेशा एक लबादा ओढ़े रहती थी, ताकि भाई बहन मेरा बुरा पहलू ना देख पाए। क्या यह धोखा देना नहीं है? परमेश्वर को ये पसंद नहीं है। इसलिए मैं जितना ज़्यादा झूठ का लबादा ओढ़े रहती, अपना मान और रुतबा बचाना चाहती, उतने ही अंधकार और कष्ट में घिरती जाती। मैं खुद को ढके नहीं रह सकती थी। मुझे ईमानदार इंसान बनना था।
आमीन।
परमेश्वर की इच्छा को समझने के बाद मैं अगुवाओं और भाई बहनों से अपने बारे में खुलकर बात करने लगी। मैंने बहन लियो को भी उसके प्रति अपनी ईर्ष्या के बारे में बताया। मुझे हैरानी हुई कि भाई बहनों ने मुझे छोटा नहीं समझा और बहन लियो ने भी खुलकर अपनी हालत के बारे में संगति की। हमने परमेश्वर के सामने झुककर प्रायश्चित में प्रार्थना की। बहन लियो से खुलने के बाद हमारी दूरियाँ कम होने लगी और हम फिर से सहज हो गए।
परमेश्वर का धन्यवाद। खुलकर बोलना बहुत अच्छी बात है।
खुलकर बोलना और इन नकारात्मक और भ्रष्ट चीज़ों को उजागर करना सचमुच मुक्त कर देता है।
खुद को खोलकर रख देना अभ्यास का रास्ता है और सत्य के अभ्यास की शुरुआत है।
बिल्कुल। मुझमें अब भी बहन लियो के लिए थोड़ी ईर्ष्या बाकी थी, पर अब मैं उससे होड़ करना नहीं चाहती थी। मैंने परमेश्वर के आगे जाकर अपनी ईर्ष्या को कोसते हुए प्रार्थना की। मैंने अपनी ईर्ष्या के मूल और सार का पता लगाने के लिए थोड़ा आत्मविश्लेषण भी किया। बाद में एक अगुवा ने मुझे परमेश्वर के वचनों का एक वीडियो दिखाया। चलिए देखते हैं।
ठीक है।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, जैसे ही पद, प्रतिष्ठा या रुतबे की बात आती है, हर किसी का दिल प्रत्याशा में उछलने लगता है। तुम में से हर कोई हमेशा दूसरों से अलग दिखना, मशहूर होना और अपनी पहचान बनाना चाहता है। हर कोई झुकने को अनिच्छुक रहता है। इसके बजाय हमेशा विरोध करना चाहता है। इसके बावजूद कि विरोध करना शर्मनाक है और परमेश्वर के घर में इसकी अनुमति नहीं है। हालाँकि वाद विवाद के बिना तुम अब भी संतुष्ट नहीं होते हो। जब तुम किसी को दूसरों से विशिष्ट देखते हो तो तुम्हें ईर्ष्या और नफरत महसूस होती है। तुम्हें लगता है कि यह अनुचित है। मैं दूसरों से विशिष्ट क्यों नहीं हो सकता? हमेशा वही व्यक्ति दूसरों से अलग क्यों दिखता है? और मेरी बारी कभी क्यों नहीं आती है?
फिर तुम्हें कुछ नाराजगी महसूस होती है। तुम इसे दबाने की कोशिश करते हो, लेकिन तुम ऐसा नहीं कर पाते। तुम परमेश्वर से प्रार्थना करते हो और कुछ समय के लिए बेहतर महसूस करते हो। लेकिन जब एक बार फिर तुम्हारा सामना इसी तरह के मामले से होता है तो तुम इससे जीत नहीं पाते हो। क्या ये एक अपरिपक्व कद नहीं दिखाता है? क्या किसी व्यक्ति का इस तरह की स्थिति में गिर जाना एक फंदा नहीं है? ये शैतान की भ्रष्ट प्रकृति के बंधन हैं जो इंसानों को बांध देते हैं। तुम्हें इन चीजों को छोड़ देने और अलग कर देने का तरीका सीखना चाहिए। तुम्हें दूसरों की अनुशंसा करना और उन्हें दूसरों से विशिष्ट बनने देना सीखना चाहिए। संघर्ष मत करो या जैसे ही दूसरों से अलग बनने या कीर्ति हासिल करने का अवसर मिले, तुम जल्दबाजी में उसका फायदा उठाने के लिए मत दौड़ पड़ो। तुम्हें पीछे रहने का कौशल सीखना चाहिए, लेकिन तुम्हें अपने कर्तव्य के निर्वहन में देरी नहीं करनी चाहिए। ऐसा व्यक्ति बनो जो शांत गुमनामी में काम करता है और जो वफादारी से अपने कर्तव्य का निर्वहन करते हुए दूसरों के सामने दिखावा नहीं करता है। तुम जितना अधिक अपनी प्रतिष्ठा और रुतबे को छोड़ते हो और जितना अधिक अपने हितों को अलग रखते हो, तुम उतने ही शांत चित्त बनोगे। तुम्हारे हृदय में उतनी ही ज्यादा जगह खुलेगी और तुम्हारी अवस्था में उतना ही अधिक सुधार होगा। तुम जितना अधिक संघर्ष और प्रतिस्पर्धा करोगे, तुम्हारी अवस्था उतनी ही अंधेरी होती जाएगी। अगर तुम्हें इस बात पर विश्वास नहीं है तो इसे आजमा कर देखो। अगर तुम इस तरह की स्थिति को बदलना चाहते हो और इन चीजों से नियंत्रित नहीं होना चाहते हो, तो तुम्हें पहले इन चीजों को अलग करना होगा और इन्हें छोड़ना होगा। अन्यथा तुम जितना अधिक संघर्ष करोगे, उतना ही अंधेरा तुम्हारे आसपास छा जाएगा। तुम उतनी ही अधिक ईर्ष्या और नफरत महसूस करोगे और कुछ पाने की तुम्हारी इच्छा अधिक मजबूत ही होगी।
कुछ पाने की तुम्हारी इच्छा जितनी अधिक मजबूत होगी, तुम ऐसा कर पाने में उतने ही कम सक्षम होगे। जैसे जैसे तुम कम चीजें प्राप्त करोगे, तुम्हारी नफरत बढ़ती जाएगी। जैसे जैसे तुम्हारी नफरत बढ़ती है, तुम्हारे अंदर उतना ही अंधेरा छाने लगता है। तुम्हारे अंदर जितना अधिक अंधेरा छाता है, तुम अपने कर्तव्य का निर्वहन उतने ही बुरे ढंग से करोगे। तुम अपने कर्तव्य का निर्वहन जितने बुरे ढंग से करोगे, तुम उतने ही कम उपयोगी होगे। ये एक आपस में जुड़ा हुआ, कभी न खत्म होने वाला दुष्चक्र है। अगर तुम कभी भी अपने कर्तव्य का निर्वहन अच्छी तरह से नहीं कर सकते, तो धीरे धीरे तुम्हें हटा दिया जाएगा।
आमीन।
आमीन।
परमेश्वर के वचनों से मैंने जाना कि ईर्ष्या का मूल प्रतिष्ठा और रुतबे की चाह है। जब शैतान हमें भ्रष्ट कर देता है तो सारे ब्रह्मांड का सर्वोच्च शासक बस मैं ही हूं और केवल एक ही अल्फा पुरुष हो सकता है, जैसे शैतानी विचार और वाक्य हम दिल में बिठा लेते हैं।
सचमुच।
हम प्रतिष्ठा और रुतबे को जीवन का एक सही लक्ष्य समझने लगते हैं। हम जहां जाते हैं दूसरों की वाहवाही चाहते हैं और हर एक के ध्यान और तारीफ का केंद्र बने रहना चाहते हैं। जहां भी कोई दूसरा हमसे आगे बढ़ जाता है और हमसे वाहवाही छीन लेता है, हमारी ईर्ष्या छलक पड़ती है। हम उससे आगे बढ़ने की सनक में पड़ जाते हैं, यहाँ तक कि हम उससे नफरत करने, उसकी उपेक्षा करने और उसे दबाने लगते हैं।
सही बात है।
इससे हमें भी नुकसान होता है और उसे भी। कुछ साल पहले अपनी सहेली को लेकर मेरी हालत की बात करें तो क्योंकि वह मुझसे अच्छा काम कर रही थी, सभी की नजरें उसी पर होती थी, चाहे हम कहीं भी हों। मुझे पल भर भी भाई बहनों की वाहवाही नहीं मिलती थी, इसीलिए मैं खुद को बेकार महसूस करती थी। उससे अपनी तुलना करना मुझे अपने मान, रुतबे और दम्भ पर गहरी चोट की तरह लगता था। अपने अंदरूनी संतुलन को ठीक करने के लिए मैंने उसकी कमजोरियों पर जोरदार वार किया और उसे दूसरों के सामने बुरा भला तक कहा। सर्वशक्तिमान परमेश्वर के अंत के दिनों के कार्य को स्वीकारने के बाद मैं जानती थी कि परमेश्वर ईर्ष्यालु लोगों को नापसंद करता है, पर बहन लियो के अगुआ चुने जाने से मैं सचमुच जल भुन गई थी। मुझे लगता था उसने मेरी जगह छीन ली है और मैं उसे देखते ही खींच उठती। उससे होड़ के चक्कर में मैं सभाओं की अगुवाई भी करने लगी थी और उसे दूसरों के सामने शर्मिंदा करना चाहती थी।
इस पर आत्मचिंतन करते हुए मैंने देखा कि मैं कितनी चालबाज और मक्कार थी। मुझमें रत्ती भर भी सामान्य मानवता न थी। अब सोचती हूँ कि अगर मुझे वो ओहदा मिला होता और हर कोई मेरा मान और समर्थन करता, पर मैं सत्य के रास्ते पर नहीं चल रही थी और स्वभाव में भी बदलाव नहीं था, तो आखिर में क्या परमेश्वर मुझसे घृणा करके मुझे हटा नहीं देता?
सही बात है।
सही बात है।
उस अनुभव के बाद मुझे सचमुच एहसास हुआ कि नाम और रुतबे के पीछे जाना सही रास्ता नहीं था और धीरे धीरे मैं ईर्ष्या से मुक्त होने लगी।
परमेश्वर का धन्यवाद, तुम्हारी संगति से मुझे कुछ एहसास हुआ है। ईर्ष्या की हालत में जीना और हमेशा दूसरों से होड़ और अपनी तुलना करते रहना नाम और रुतबे के वश में होना है, जो बहुत खतरनाक है। तुम्हारी संगति और विश्लेषण के बिना मैं ये नहीं समझ पाती।
हम्म। नाम और रुतबा बहुत दुख देते हैं। चलो परमेश्वर के वचनों का एक अंश पढ़ते हैं।
ठीक है।
इंसान के विचारों को नियंत्रित करने के लिए शैतान प्रसिद्धि और लाभ का प्रयोग करता है ताकि इंसान उन्हीं के बारे में सोचे। वे प्रसिद्धि और लाभ के लिए संघर्ष करते हैं, मुश्किलें और अपमान सहते हैं। प्रसिद्धि और लाभ के लिए कोई भी त्याग कर सकते हैं और प्रसिद्धि एवं लाभ के लिए कोई भी फैसला ले सकते हैं। इस तरह से शैतान लोगों को अदृश्य बेड़ियों से बांध देता है और उनके पास इन्हें उतार फेंकने की ना तो सामर्थ्य होती है, ना ही साहस होता है। वे अनजाने में इन बेड़ियों को ढोते हैं और बड़ी कठिनाई से पांव घसीटते हुए आगे बढ़ते हैं। इस प्रसिद्धि एवं लाभ के वास्ते मनुष्य जाति परमेश्वर को दूर कर देती है और उसके साथ विश्वासघात करती है और दुष्ट बनती जाती है। इस तरह हर पीढ़ी शैतान की प्रसिद्धि और लाभ के जाल में तबाह हो जाती है। अब शैतान की करतूतों को देखने पर क्या उसकी भयानक मंशाएं बिल्कुल ही घिनौनी नहीं है? हो सकता है कि आज तुम लोग अब तक शैतान की भयानक मंशाओं को नहीं देख पा रहे हो, क्योंकि तुम्हें लगता है प्रसिद्धि एवं लाभ के बिना कोई जी नहीं सकता है। प्रसिद्धि एवं लाभ को पीछे छोड़कर लोग अपने लक्ष्य और आगे का मार्ग देखने में असमर्थ हो जाएंगे। उनका भविष्य अंधकारमय एवं विषादपूर्ण हो जाएगा। परंतु धीरे-धीरे तुम सभी लोग यह समझ जाओगे कि प्रसिद्धि एवं लाभ ऐसी भयानक बेड़ियां हैं जिनका उपयोग शैतान मनुष्य को बांधने के लिए करता है। जब वो दिन आएगा तुम पूरी तरह से शैतान के नियंत्रण का विरोध करोगे और उन बेड़ियों का पूरी तरह से विरोध करोगे जिनका उपयोग शैतान तुम्हें बांधने के लिए करता है। जब वह समय आएगा कि तुम उन्हें फेंकना चाहोगे जिन्हें शैतान ने तुम्हारे भीतर डाला है, तब तुम शैतान से खुद को पूरी तरह से अलग कर लोगे और तुम सच में उन सब से घृणा करोगे जिन्हें शैतान तुम तक लाया है। केवल तभी मानव जाति के पास परमेश्वर के लिए सच्चा प्रेम और लालसा होगी। आमीन।
आमीन।
परमेश्वर के वचन नाम और लाभ के पीछे भागने के खतरे को उजागर करते हैं। यह लोगों को भ्रष्ट करने और छलने के लिए शैतान की एक चाल है। ये हमें जकड़ने वाली जंजीर है। शैतान चाहता है कि हम हमेशा नाम और लाभ के पीछे भागते रहें, ताकि हमारी महत्वाकांक्षा बढ़ती रहे जब तक कि हम एक भंवर में ना फंस जाएं और उस भंवर से बाहर ना निकल सके।
सच बात है।
कुछ लोग सत्य की खोज नहीं करते, पर दूसरों की वाहवाही के लिए अगुआ बनना चाहते हैं। इसीलिए वे खुद को ऊंचा उठाने और खुद अपनी गवाही देने के अलावा कुछ नहीं करते, दूसरों को नीचा दिखाते हुए भी। ऊंचे रुतबे के लिए कुछ लोग अपनी कमियां छिपाते हैं और हमेशा दूसरों को छलते हैं, झूठे, धूर्त और मक्कार बनते जाते हैं। जहां तक कलीसिया से निकाले गए मसीह विरोधियों की बात है, वे ओहदे और साख को सबसे ऊपर रखते हैं। वे सत्य की खोज करने वाले उन लोगों से जलते और नफरत करते हैं जिनसे उनके रुतबे को खतरा हो। वे दूसरों को बाहर करने और सजा देने में कोई कसर नहीं छोड़ते और उन्हें निष्कासित करके सारा अधिकार अपने हाथ में रखना चाहते हैं।
बिल्कुल।
आखिर में वे परमेश्वर का प्रतिरोध और उसके स्वभाव का इतना अपमान करते हैं कि निष्कासित करके हटा दिए जाते हैं। नाम और रुतबे के जरिए ही शैतान लोगों को भ्रष्ट करता है और निगलता है, उन्हें लुभाकर मृत्यु और नरक तक ले जाता है।
सच में।
सच में।
बिना सत्य की समझ के हम नाम और रुतबे के पीछे भागने के सार को नहीं समझ सकते, इसलिए हम उन्हें बहुत ऊंचा मानते हैं। उन्हें पाने के लिए हम सत्य को छोड़कर बुराई और परमेश्वर का विरोध करते हैं।
बिल्कुल।
बिल्कुल।
दरअसल कलीसिया में सभी अपने अलग-अलग कर्तव्य पूरे करते हैं। परमेश्वर की नज़र में हम सब एक बराबर सृजित प्राणी हैं, कोई छोटा बड़ा नहीं है।
हाँ,
परमेश्वर सिर्फ ये देखता है कि क्या हम ईमानदार और उसके प्रति आज्ञाकारी हैं, क्या हम सत्य से प्रेम और उसकी खोज करते हैं। अगर हम सचमुच ऐसा करते हैं तो हम नाम और रुतबे के लिए अपने भाई बहनों से नहीं जलेंगे, बल्कि उनके साथ मिलजुल कर काम करेंगे और परमेश्वर को संतुष्ट करने के लिए अपने कर्तव्य निभाएंगे।
सही बात है।
सही बात है।
जैसा कि परमेश्वर के वचन कहते हैं, कार्य समान नहीं है, सिर्फ एक शरीर है। प्रत्येक अपना कर्तव्य करता है और प्रत्येक अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करता है। हर चिंगारी के लिए प्रकाश की एक चमक है और जीवन में परिपक्वता खोजता है। इससे मैं संतुष्ट होऊंगा।
आमीन।
आमीन।
परमेश्वर सभी के लिए न्यायपूर्ण और धार्मिक है। परमेश्वर हमें अलग-अलग हुनर देता है और उस हुनर के उपयोग के लिए मकसद देता है। परमेश्वर चाहता है कि हम उसकी संतुष्टि के लिए सर्वश्रेष्ठ करें और उसके दिए ओहदे पर हम अपना हर कर्तव्य निभाएं। हम इसी तरह परमेश्वर को संतुष्ट करके उसकी प्रशंसा पा सकते हैं।
सचमुच।
सचमुच मैंने साथ मिलजुल कर काम करने को लेकर भी परमेश्वर के कुछ वचन पढ़े हैं। चलो अभी अंश पढ़ते हैं।
जरूर।
भाई बहनों के बीच सहयोग एक की कमजोरियों की भरपाई दूसरे की खूबियों से करने की प्रक्रिया है। तुम दूसरों की कमियों की भरपाई अपनी खूबियों से करते हो और दूसरे तुम्हारी कमियों की भरपाई अपनी खूबियों से करते हैं। यही सामंजस्य के साथ सहयोग करने का अर्थ है। सामंजस्य में सहयोग करके ही लोग परमेश्वर से आशीष पा सकते हैं। व्यक्ति जितना अनुभव करता है उतनी ही वास्तविकता पाता है, उतना ही उसका मार्ग उजला और मन शांत होता है।
आमीन।
आमीन। इसके बाद मुझे अभ्यास का स्पष्ट रास्ता दिखा और मैंने उसकी इच्छा को बेहतर ढंग से समझा। मुझे बहन लियो के साथ मिलजुल कर अपने कर्तव्य निभाने थे। मैंने बहन लियो से दिल खोलकर बात की। हमने अपने कर्तव्यों से जुड़ी समस्याओं पर चर्चा की और उनके हल के लिए सत्य की खोज की। समय के साथ उसके साथ होड़ करने की मेरी सनक खत्म हो गई। अब मेरा दिल मुक्त हो गया और मेरी जिंदगी में शांति आ गई।
परमेश्वर का धन्यवाद।
इस तरह मिलजुल कर काम करने से मैंने बहन लियो से बहुत कुछ सीखा। कुल मिलाकर मुझमें परमेश्वर की इच्छा की बेहतर समझ आई। दरअसल परमेश्वर हमारे आसपास ऐसे लोग लाता है जो हमसे बेहतर हों, ताकि हम उन लोगों को देखकर उनके गुणों से कुछ सीख सकें और अपनी कमियों को दूर कर सकें।
बिल्कुल।
इस तरह हम सीधे रास्ते पर चलकर तेजी से तरक्की कर सकते हैं। यह परमेश्वर का अनुग्रह और आशीष है।
सही बात
सही बात
सही बात है।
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 संकुचित मन के कारण मैं परमेश्वर के प्रेम को नहीं पहचानती थी। आज अपनी ईर्ष्या के बारे में सोचती हूँ तो कितना बचकाना और मूर्खतापूर्ण लगता है।
वही तो, अगर हम अपने आसपास हर एक से बेहतर हों तो हम कुछ सीखेंगे कैसे? ऐसे माहौल में हमारी प्रगति बहुत धीमी हो जाएगी। हम अहंकारी और शेखीबाज हो जाएंगे, जिससे हमें कोई लाभ नहीं होगा।
इस संगति के जरिए मैं समझ गई हूँ कि परमेश्वर द्वारा मेरे साथ एक ज्यादा काबिल बहन को रखा जाना बहुत मायने रखता है। मुझे अपने अहम को पीछे छोड़कर कर्तव्य निभाना और परमेश्वर को संतुष्ट करना है। परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।